हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATIONBITE पर। आज मैं आपके 4th semester का जो सेकेंड पेपर है शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन, उसका सिलेबस डिस्कस करने जा रही हूँ। शुरू करते हैं आपकी क्लास, जिसमें आपका फर्स्ट टॉपिक क्या रहेगा, शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन के अंतर्गत। इसमें देखना क्या है, जो स्कूल का आपका मैनेजमेंट है, किस तरीके से क्या चीज़ें वहाँ पर रहती हैं, उन सभी का अध्ययन करना है। फर्स्ट टॉपिक है इसके अंतर्गत आपका संस्थागत नियोजन एवं प्रबंधन का अर्थ, आवश्यकता, क्या महत्व, क्या क्या इनकी क्यों जरूरत पड़ती है, क्यों आवश्यकता है इसकी, ये पढ़ना है। इसके बाद आपका सेकेंड टॉपिक रहेगा विद्यालय प्रबंधन का अर्थ, आवश्यकता और महत्व, स्कूल मैनेजमेंट की क्या आवश्यकता है, क्या इसका अर्थ होता है। नेक्स्ट है इसके बाद इसके क्षेत्र कहाँ कहाँ पर ये प्रयोग किया जाएगा, तो पहला इसका क्षेत्र रहेगा भौतिक संसाधनों के प्रबंधन में, जिसमें आपको देखना होगा विद्यालय के जो भवन है, जो रूम है, जो बच्चों को जहाँ बैठाया जाता है, फर्नीचर की व्यवस्था है या नहीं, उपकरण उपलब्ध है या नहीं, ये सारे इसके अंतर्गत पढ़ना है, किस तरीके से उपलब्ध कराए जाएंगे वो सारी चीज़ें। इसके बाद है मानवीय संसाधनों का प्रबंधन। मानवीय संसाधनों में आपका शिक्षक की व्यवस्था होनी चाहिए, छात्रों की संख्या वगैरह आ जाएगी, साथ साथ जो समुदाय जिस किसी ग्राम में है उसके आसपास का जो समुदाय रहेगा उनका भी इन्वॉल्वमेंट रहना चाहिए, विद्यालय में किस तरीके से रहेगा, अभिभावक किस तरीके से रहेंगे, ये सारी चीज़ें आपका मानवीय संसाधनों के प्रबंधन में आ जाएगा। इसके बाद वित्तीय प्रबंधन में क्या होगा, जो विद्यालय को अनुदान मिलता रहता है समय समय पर, उसका किस तरीके से प्रयोग, प्रयोग करना पड़ेगा, टीएलएम वगैरह जो उपलब्ध कराए जा रहे हैं विद्यालय को वो किस तरीके से प्रयोग होंगे, जो प-, ग्राम पंचायत निधि से अनुदान मिल रहा है किस तरीके से उसका प्रयोग करना पड़ेगा, ये सारा आप पढ़ेंगे वित्तीय प्रबंधन के अंतर्गत। इसके बाद आ जाएगा शैक्षिक, शैक्षिक प्रबंधन, जिसमें आपका क्या रहेगा, जो बच्चों को पाठ्य पुस्तकें या कार्य पुस्तिकाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, जो पुस्तकालय बना होगा उसका मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी शैक्षिक प्रबंधन के अंतर्गत। कक्षा कक्ष का प्रबंधन किस तरीके से आपका पढ़ना है, क्या कैसे क्या रहेगी, वो सारी चीज़ें। समय प्रबंधन में क्या है, जो समय सारणी, टाइम टेबल, जैसे मान लीजिए किसी विद्यालय में 2 या 3 शिक्षक हैं तो वहाँ पर उनका समय सारणी कि इस इस टाइम पे ये टीचर ये ये सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं, या उसे ज़्यादा अध्यापक है तो उस तरीके का समय सारणी रहेगी, टाइम टेबल मान के चलिएगा। इसके बाद क्या है आपका पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप, जो आपने पहले पढ़े हुए हैं, जिसके अंतर्गत क्या है बच्चों को एक्टिविटी कराना, जैसे खेल कूद हो गया और शैक्षिक कार्यक्रम जैसे वाद विवाद करा सकते हैं, भाषण करवा सकते हैं, इस तरीके से ये रहेगा। सांस्कृतिक कार्यक्रम हो जाएंगे, राष्ट्रीय पर्वों पर करा सकते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों में, मतलब एक तरीके से बच्चों से एक्टिविटी करा के उनको सिखाना, करके सीखने पे वैसे ही हम बल देते हुए आ रहे हैं। इसके बाद है सूचना और अभिलेखों का प्रबंधन। तो इसमें क्या है, जो विद्यालय की सूचनाएं, जहाँ पर एक तरीके से आप सभी जानते हैं विद्यालय के काफ़ी सारी जो क्रियाकलाप होते हैं उनको एकत्रित करके रखा जाता है। छात्रों की भी क्या है, छात्रों का जो लेखा जोखा है वो किसी न किसी पुस्तिका रजिस्टर में रखा जाता है, उनका उपस्थिति पंजिका होती है, उनकी जो कार्य कर रहे हैं उसकी उपलब्धि की सारी चीज़ें होती हैं, वो सारे अभिलेखों को एक जगह पर प्रबंधित करना, वही आपका आ जाएगा अभिलेखों के प्रबंधन में। इसके बाद आपको पढ़ना होगा आपदा प्रबंधन। नेक्स्ट है आपका प्रभावपूर्ण विद्यालय प्रबंधन के सिद्धांत, जिसमें आपको कई सारे आंकड़े वगैरह, किस तरीके से क्या रहना चाहिए, कहाँ पर बच्चों के साथ कैसा बर्ताव करना, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी प्रभावपूर्ण विद्यालय के लिए। इसके बाद है आपका विद्यालय प्रबंधन में विभिन्न अभिकर्मियों की भूमिका, जिसमें क्या है, पहला जो प्रिंसिपल है, शिक्षक हैं, बच्चे, इनकी क्या भूमिका रहती है, साथ साथ समुदाय हो गया आपका, जो समितियां बनाई जाती है, ग्राम शिक्षा समिति हो गई आपकी, ऐसे शिक्षक अभिभावक की समिति जो रहेगी वो सारी किस तरीके से रहेगी, कैसे क्या वो सहयोग करते हैं। और इसके बाद उच्च स्तर पर जैसे आप देख पाएंगे जो खंड विकास अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी होते हैं, बेसिक शिक्षा अधिकारी होते हैं, वो किस तरीके से रहेंगे, क्या उनका सहयोग रहेगा, वो आपका इसी, ये पूरा टॉपिक एक ही है, इसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका प्रारंभिक शिक्षा के विकास के लिए संलग्न विभिन्न अभिकरण, जिसके अंतर्गत आपको राष्ट्रीय स्तर पर सबसे पहले पढ़ना है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी आपका पहले भी आ चुका है, एससीईआरटी एनसीईआरटी दोनों आए थे, इनका गठन कब हुआ, कहाँ इनका मुख्यालय है, साथ साथ इनका कार्य क्या है, ये पढ़ना है। एनसीटीई पढ़ना है, न्यूपा पढ़ना है, इग्नू, एनआईओएस, ये सारे क्या हैं, कब इनका गठन हुआ, किस तरीके से ये सहयोग करते हैं प्राथमिक स्तर पर, ये देखना है। इसके बाद आएंगे हम राज्य स्तर पर, ये तो राष्ट्रीय स्तर पर हो गए, इसके बाद आएंगे हम राज्य स्तर पर। राज्य स्तर में आपका एससीईआरटी आ जाता है। इसके बाद राज्य हिंदी संस्थान, मनोविज्ञानशाला जो आपने लास्ट सेमेस्टर में पढ़ी थी, साथ साथ आपका परीक्षा नियामक प्राधिकारी इत्यादि ये आ जाएंगे, किस तरीके से ये कार्य करते हैं, सहयोग करते हैं, क्या क्या इनके रहते हैं ये चीज़ें। इसके बाद जिला स्तर पर आपका जिला बेसिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान जो आपका डाइट है ये आ जाएगा, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी ये इसके अंतर्गत। स्थानीय स्तर पर आपका खंड शिक्षा अधिकारी रहेगा और एनपीआरसी रहेगा। नेक्स्ट है आपका प्राथमिक शिक्षा का आधारभूत ढांचा, यानी कि प्राथमिक शिक्षा किस तरीके से बेसिक शिक्षा परिषद का गठन हुआ, क्या कार्य हैं, क्या क्या इसका अधिनियम है, क्या नियमावली है, टीईटी वगैरह, ये सब आपको इसके अंतर्गत पढ़ना है। तो शैक्षिक प्रबंधन प्रशासन आपको जो आपका सब्जेक्ट का नेम है उसी से आपको क्लियर हो रहा होगा कि इसके अंतर्गत हमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी है। सिलेबस आपका ये रहा, क्लासेस आपके आज से शुरू हो जाएंगी, ठीक है, तो परेशान नहीं होना है आप लोगों का भी, भी बहुत सारे बच्चों का सी टेट का एग्जाम होगा, जैसा कि आप सभी ने सुना है, बीएड इस वक्त प्राथमिक से बाहर हो गया है, तो काफ़ी सारे बच्चे तैयारी में अपने पहले से ही लगे भी थे और जितना हो सके कोशिश करिएगा। सी टेट है, अगर आपका लास्ट ईयर नहीं निकला था तो इस बार जो भी बच्चों ने सी टेट का डाला है तो किसी न किसी तरीके से आपका क्वालिफाई हो जाए, जिससे कि अगर आगे वैकेंसी आती है तो आपको उसमें बैठने का चांस मिल जाएगा। अगर आपके फ़ोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम हो जाते हैं, रिजल्ट आ जाता है तो ठीक है। चलिए फिर मिलेंगे आपकी अगली क्लास में। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.